BPSC Maker के इस नए एपिसोड में आप सभी का स्वागत है। करंट अफेयर्स की एक नई श्रृंखला स्टार्ट हुई है। बेसिकली ये टेस्ट सीरीज है जिसमें बिहार राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय तीनों घटनाएं शामिल होती है। ये इसका दूसरा वीडियो है। इससे पहले वाला वीडियो चैनल पर ऑलरेडी अपलोड है, आप लोगों ने देखा होगा। अगर आपने नहीं देखा तो जाइए उस वीडियो को देख लीजिए, उसके बाद इस वीडियो को जरूर देखिएगा। इसमें बिहार राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय तीनों घटनाओं का संग्रह है जो आपकी तैयारी का आकलन करेगा। पिछले सप्ताह इस चैनल के माध्यम से जो क्लास आपने मतलब लिया है तो वहीं से यह सारे प्रश्नों को यहाँ पर इसमें शामिल किया गया है। प्रश्नों की संख्या है पच्चीस और इसका जो मार्क्स है, टोटल मार्क्स है पच्चीस और कटअप रखा गया है बीस, यानी कि यहाँ पर हर हाल में आपको बीस प्रश्नों को सही सही हल करना है। चलिए वीडियो को शुरुआत करते हैं और यहाँ पर आज का हमारा पहला प्रश्न है कि हाल ही में बिहार का कौन सा जिला पहला एक सौ फीसदी डिजिटल बैंकिंग वाला जिला बन गया है? बताएं इसका राइट आंसर क्या होगा। तो इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि बिहार का जहानाबाद जिला एक सौ फीसदी डिजिटल बैंकिंग वाला जिला बना है। तो ऐसे में ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर है। उसके बाद दूसरा प्रश्न है कि हाल ही में ग्यारह अक्टूबर दो हज़ार बाईस को पंद्रहवें प्रधानमंत्री माननीय श्री नरेंद्र मोदी ने किस स्थान पर श्री महाकाल लोक का उद्घाटन किया है? तो ये उद्घाटन अभी हाल ही में मध्य प्रदेश के उज्जैन में किया गया। तो ऐसे में ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर है। चलते हैं अगले हम तीसरे प्रश्न पे। यह प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा राज्य अक्टूबर दो हज़ार तेईस में सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों की मेजबानी करेगा? इस प्रश्न का सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि गोवा सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों की मेजबानी करेगा। ऐसे में यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, इस वर्ष दो हज़ार बाईस में जो राष्ट्रीय खेल आयोजित हुआ ये छत्तीसवां संस्करण था इसका, जो गुजरात में आयोजित हुआ और ये गुजरात के छह शहरों में आयोजित हुआ था। बिहार की बात करें तो बिहार से संबंधित कई सारे फैक्ट यहाँ से हमने आपको बताए थे। इस वीडियो में भी आपको वो सारे प्रश्न देखने को मिलेगा। फिलहाल हम यहाँ पर चलते हैं अगले चौथे प्रश्न पे। ये प्रश्न है कि इस वर्ष नौ अक्टूबर दो हज़ार बाईस को मनाए गए विश्व डाक दिवस दो हज़ार बाईस की थीम क्या है? तो इस वर्ष नौ अक्टूबर दो हज़ार बाईस को जो विश्व डाक दिवस मनाया गया, इसका निर्धारित थीम था पोस्ट फॉर प्लेनेट, यानी कि ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर है। अगला होगा पांचवां प्रश्न। ये प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस स्थान पर हाल ही में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने जयप्रकाश नारायण की पंद्रह फीट ऊंची प्रतिमा का अनावरण किया है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, ये अभी हाल ही में पंद्रह फीट ऊंची प्रतिमा का अनावरण सिताब दियारा में किया गया। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर इसका राइट आंसर है। अगला होगा हमारा छठा प्रश्न। ये प्रश्न है कि हाल ही में गुजरात में आयोजित छत्तीसवें राष्ट्रीय खेलों में बिहार ने कितने मेडल अपने नाम किया है?
तो इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर होगा बिहार ने यहाँ पर दो मेडल अपने नाम किया। आपको ध्यान रखना ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न का राइट आंसर है। और पदक तालिका की बात करें तो अंतिम से दूसरे स्थान पर बिहार था, यानी कि बिहार का जो स्थान था ये इकतीसवां था। बत्तीसवां स्थान अंतिम स्थान था जो कि सिक्किम का था। ये यहाँ से आपको ध्यान रखना है। ऑलरेडी डेली करंट अफेयर्स वाले सीरीज के तहत ये सारी जानकारी हमने विस्तार पूर्वक आपको दिया है। इस वजह से यहाँ पर हम किसी भी प्रश्न में आपको एक्सप्लेनेशन बेहतर तरीके से प्रोवाइड नहीं कर रहे हैं, क्योंकि समय ज़्यादा लगेगा। और मुख्य रूप से इस वीडियो की बात करें तो ये आपका एक टेस्ट है, टेस्ट वाली फील आपको अगर लेना है तो इसी तरह से आपको पढ़ना पड़ेगा। और एक चीज़ यहाँ पर यह ध्यान रखिए कि प्रत्येक प्रश्न को जब आप सॉल्व कर रहे हैं तो इसे आप लोग काउंट कीजिए और जब वीडियो लास्ट होगा यानी वीडियो समाप्त होगा आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा कि यहाँ पर आपने कितने प्रश्नों को सही सही हल किया है। अगला होगा सातवां प्रश्न। ये प्रश्न के 12 अक्टूबर 2022 को टाइम्स हायर एजुकेशन द्वारा जारी वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2023 में कौन सा संस्थान पहले स्थान पर रहा है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी, यानी कि ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय ब्रिटेन, जो कि पहले स्थान पर रहा है। टाइम्स हायर एजुकेशन जो वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग जारी की है 2023 की, तो इसमें यह पहले स्थान पर है। चलते हैं अगले हम यहाँ पर आठवें प्रश्न पे। ये आठवां प्रश्न हमारा होगा कि हाल ही में गुजरात में आयोजित छत्तीसवें राष्ट्रीय खेल 2022 के पदक तालिका में शीर्ष स्थान पर कौन रहा है? तो छत्तीसवें राष्ट्रीय खेल जो गुजरात में आयोजित हुआ इसमें पदक तालिका में प्रथम स्थान पर रहा, यानी कि शीर्ष स्थान पर सेना की टीम अर्थात सर्विसेज स्पोर्ट्स कंट्रोल बोर्ड की टीम पहले स्थान पर रही। बिहार के दृष्टिकोण से देखें तो बिहार इसे पदक तालिका में इकतीसवें स्थान पर था। दो पदक बिहार ने अपने नाम किया था, दोनों का दोनों ब्रॉन्ज था, यानी कि दोनों का दोनों कांस्य पदक था। अगला होगा नौवां प्रश्न। यहाँ पर हमारा नौवां प्रश्न होगा कि हाल ही में किस देश के न्यू जर्सी स्थित अटलांटिक शहर में महात्मा गांधी के जीवन और उनके संदेशों को समर्पित एक संग्रहालय का उद्घाटन किया गया है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर है नवा का ऑप्शन नंबर बी, अमेरिका में भी हाल ही में अमेरिका के न्यू जर्सी स्थित अटलांटिक शहर में महात्मा गांधी के जीवन और उनके संदेशों को समर्पित एक संग्रहालय का उद्घाटन किया गया है, जो कि यहाँ पर महात्मा गांधी का ये पहला संग्रहालय है। नेक्स्ट होगा दसवां प्रश्न। प्रश्न है कि अमेरिका के स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी ने हाल ही में दुनिया भर के शीर्ष दो प्रतिशत वैज्ञानिकों की सूची जारी की है और इस सूची में आईआईटी पटना के कितने प्रोफेसर शामिल हैं? इस प्रश्न का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि इस सूची में आईआईटी पटना के बारह प्रोफेसर शामिल है। इसके बारे में जानकारी मैंने आपको दिया था कि इसमें ग्यारह प्रोफेसर पिछले साल भी शामिल थे, एक नया नाम इनमें जुड़ा है जो कि जानकारी मैंने आपको दिया था। अगला ग्यारहवां प्रश्न है कि मध्य प्रदेश के इंदौर में हाल ही में दूसरी राष्ट्रीय पिकल बॉल चैंपियनशिप आयोजित हुई है। बताएं कि बिहार के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य है।
तो यहाँ पर इस प्रश्न के हम राइट आंसर की बात करें तो इसमें आपको ध्यान रखना ऑप्शन नंबर ई इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा और ई के तहत उपयुक्त में से एक से अधिक वाला सेक्शन होगा। क्योंकि यहाँ पर बिहार की बात करें तो बिहार इसमें दो गोल्ड, दो सिल्वर और दो ब्रॉन्ज मेडल अपने नाम किया है। तो ऐसे में ए बी सी यहाँ पर तीनों सही है, तो एक से अधिक विकल्प सही होने की स्थिति में हमारा फाइनल जो आंसर होता है ये होता है ऑप्शन नंबर ई। अगला होगा बारहवां प्रश्न। अक्टूबर 2022 में फोर्ब्स इंडिया द्वारा जारी 100 अमीरों की सूची में पहले स्थान पर कौन है? इस प्रश्न का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी यानी कि गौतम अडानी पहले स्थान पर है। अगला तेरहवां प्रश्न होगा कि हाल ही में वैज्ञानिकों को दुनिया के सबसे पुराने, जो कि लगभग 380 मिलियन साल या फिर 38 करोड़ साल पुराना दिल मिला है, बताएं कि यह दिल किस जीव का है। बहुत ज़्यादा खबरों में था, इसकी कंप्लीट जानकारी आपको दी गई थी। तो इस दिल की बात करें तो ये मछली का दिल था, तो ऐसे में ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। अगला चौदहवां प्रश्न है कि हाल ही में जारी वैश्विक भूख सूचकांक यानी कि ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2022 में बिहार बिहार नहीं बल्कि भारत किस स्थान पर है? तो ग्लोबल हंगर इंडेक्स की बात करें तो भारत इसमें 107वें स्थान पर रहा है कुल 121 देशों की सूची में। अगला होगा हमारा यहाँ पर पंद्रहवां प्रश्न। प्रश्न है कि हाल ही में जारी पब्लिक अफेयर्स इंडेक्स यानी कि सार्वजनिक मामलों का सूचकांक में कौन सा राज्य शीर्ष पर है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा पब्लिक अफेयर्स इंडेक्स जो अभी हाल ही में जारी हुआ है, इसमें हरियाणा पहले स्थान पर है। अगला होगा हमारा सोलहवां प्रश्न। ये प्रश्न कि अक्टूबर 2022 में कौन सा राज्य हिंदी में मेडिकल और इंजीनियरिंग की शिक्षा देने वाला भारत का पहला राज्य बन गया है? इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि मध्य प्रदेश। नेक्स्ट होगा हमारा सत्रहवां प्रश्न। प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस राज्य की जागृति यादव एक दिन के लिए ब्रिटिश उच्चायुक्त बनाई गई है? सही आंसर होगा यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर बी यानी कि उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ की रहने वाली है जागृति यादव, जिन्हें भी हाल ही में ब्रिटिश उच्चायुक्त बनाई गई है एक दिन की अवधि के लिए। अगला होगा हमारा यहाँ पर अट्ठारहवां प्रश्न। ये प्रश्न की हाल ही में आयोजित महिला एशिया कप 2022 टूर्नामेंट में प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट कौन बनी है?
इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि दीप्ति शर्मा। जबकि हम बात करें यहाँ पर जो फाइनल मुकाबला खेला गया, जबकि प्लेयर ऑफ द मैच की बात करें तो प्लेयर ऑफ द मैच बनी थी रेणुका सिंह, जो ऑप्शन नंबर सी में यहाँ पर देख रहे हैं। महिला एशिया कप 2022 का खिताब किस टीम ने जीता है? तो आपको ध्यान रखना है श्रीलंका को हराकर भारत ने जीता है, रिकॉर्ड है सातवीं बार। अगला होगा यहाँ पर हमारा उन्नीसवां प्रश्न, लेकिन उससे पहले हम बात करेंगे अड़सठवीं बीपीएससी एग्जाम के बारे में। वैसे छात्र जो ऑलरेडी इस कोर्स को ज्वाइन कर चुके हैं तो वीडियो को थोड़ा सा स्किप करके आगे बढ़ जाएं, लेकिन वैसे छात्र जो पहली बार यहाँ पर हमारे इस श्रृंखला के तहत शामिल हुए हैं वीडियो में, तो आपको जानकारी दे दूं कि करंट अफेयर्स की इस श्रृंखला के तहत तो अड़सठवीं बीपीएससी एग्जाम की तैयारी करने वाले सभी छात्रों को सूचित किया जाता है कि BPSC Maker ऐप पर एक pre special course लॉन्च किया गया। बेसिकली ये हिंदी भाषा में उपलब्ध है और ये मटेरियल बेस्ड क्लास है, जिसमें कि आपको ये सारे नोट्स मिलेंगे। इसमें आपका बिहार राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय करंट अफेयर्स का जो हमारा श्रृंखला चलता है वो सारे भी नोट्स इसमें शामिल होंगे और टेस्ट सीरीज वगैरह भी शामिल होगा जो कि ऑनलाइन मोड में होगा। जो आप यहाँ पर स्क्रीन पर देख रहे हैं वो तमाम विषयों का नोट्स आपको मिलने वाला है, pre special notes होगा। इसमें लाइव क्लास वाली कोई भी फैसिलिटी नहीं है। अब यहाँ पर आपको ध्यान रखना कि दिवाली के अवसर पर एक ऑफर आपके लिए आया है, तो इस ऑफर पीरियड के दौरान आपसे ज्वाइन करेंगे तो यहाँ पर आपको भारी डिस्काउंट मिलने वाला है। तो कोर्स की डिटेल जानकारी आपको एप्लीकेशन पे मिल जाएगी और साथ साथ जो ये व्हाट्सअप नंबर आप देख रहे हैं वहाँ पर भी हमसे संपर्क कर सकते हैं। तो अड़सठवीं की तैयारी यहाँ से आपकी बेहतर होगी, आपसे जरूर ज्वाइन कीजिएगा। ऑलरेडी बहुत सारे लोग से ज्वाइन कर लिए हैं। और ये भी बात करें दिवाली की, तो दिवाली के अवसर पर अगर आपसे ज्वाइन करेंगे तो निर्धारित है कि आपको यहाँ पर बहुत सारा डिस्काउंट मिलने वाला है। चलिए अगला होगा यहाँ पर हमारा उन्नीसवां प्रश्न। ये प्रश्न है कि हाल ही में किस देश के करीम बेंजेमा ने दुनिया के सर्वश्रेष्ठ फुटबॉलर के रूप में बैलन डी ओर पुरस्कार जीता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा अभी हाल ही में करीम बेंजेमा ने जो दुनिया के सर्वश्रेष्ठ फुटबॉलर के रूप में बैलन डी ओर पुरस्कार जीता है, ये संबंधित है फ्रांस के। तो ऐसे में ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर है। अगला बीसवां प्रश्न के हाल ही में किस भारतीय शहर ने वर्ल्ड ग्रीन सिटी अवार्ड 2022 जीता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी यानी कि हैदराबाद ने अभी हाल ही में ये वर्ल्ड ग्रीन सिटी अवार्ड 2022 जीता है। नेक्स्ट एक निम्नलिखित में से किस राज्य सरकार द्वारा अक्टूबर 2022 में संविदा भर्ती को समाप्त करने की घोषणा की गई है? तो संविदा भर्ती को समाप्त करने की घोषणा अभी हाल ही में उड़ीसा सरकार के द्वारा किया गया। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर इसका राइट आंसर है। अगला बाईसवां प्रश्न है कि भारतीय क्रिकेट टीम ने, भारतीय महिला क्रिकेट टीम ने हाल ही में किस देश को हराकर सातवीं बार एशिया कप का खिताब अपने नाम किया है?
तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि श्रीलंका को हराकर इस खिताब को सातवीं बार भारतीय महिला टीम ने अपने नाम किया है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। अगला होगा हमारा यहाँ पर तेईसवां प्रश्न। प्रश्न की हाल ही के टेंडर के अनुसार पीएम गति शक्ति मिशन के तहत अत्याधुनिक कार्गो टर्मिनल का निर्माण अडानी ग्रुप द्वारा बिहार में कहाँ किया जाएगा? तो पीएम गति शक्ति मिशन के तहत ये जो निर्माण होगा कार्गो टर्मिनल का, ये आपको ध्यान रखना कि बिहार के समस्तीपुर के पूसा में होगा। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर इसका राइट आंसर है। चौबीसवां प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन बीसीसीआई के छत्तीसवें अध्यक्ष बने हैं? इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि रॉजर बिन्नी अभी हाल ही में बीसीसीआई के छत्तीसवें अध्यक्ष बने। नेक्स्ट होगा हमारा यहाँ पर पच्चीसवां प्रश्न। ये प्रश्न कि निम्नलिखित में से किस देश के लेखक सेहान करुणा तिलक ने बुकर पुरस्कार 2022 से जीता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि श्रीलंका। ध्यान रखना कि इस वीडियो में जो 25 प्रश्न थे ये सभी चुनिंदे प्रश्न थे, सभी अपने आप में महत्वपूर्ण थे। इस सप्ताह के जितने भी महत्वपूर्ण प्रश्न निकल कर सामने आए हैं वो सभी यहाँ पर आपने इस वीडियो में देख लिया है। आप इस चीज़ के लिए श्योर रहें कि यहाँ से अगर आप इन सारे प्रश्नों का जो एक्सप्लेनेशन मैंने प्रोवाइड किया डेली करंट अफेयर्स वाले सीरीज में, अगर आप वहाँ से पढ़ेंगे तो वहाँ से आपका स्टैटिक पोर्शन भी काफ़ी ज़्यादा मजबूत होगा और एग्जाम में निश्चित तौर पर आप बेहतर करेंगे। तो डेली करंट अफेयर्स वाला जो सीरीज चलता है आप लोग उसे जरूर देखिएगा और टेस्ट के माध्यम से यहाँ पर इस वीडियो सीरीज के माध्यम से चीज़ों को बेहतर तरीके से आप परख भी सकते हैं। आप ये समझ पाएंगे कि आपकी तैयारी किस आधार पर हुई है। और मटेरियल की बात करें तो करंट अफेयर्स की जो मटेरियल है वो आप एप्लीकेशन के थ्रू डाउनलोड कर सकते हैं। BPSC Maker ऐप पर ये तमाम चीज़ें आपको मिल जाएगा। चलिए तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही। अब आपने यहाँ पर कितने प्रश्नों को सही से हल किया है अपने कमेंट बॉक्स में जाइए, वहाँ पर कमेंट जरूर कीजिएगा कि आपने यहाँ पच्चीस में से कितने प्रश्नों को सही से हल किया है। और एक बात यहाँ पर यह है कि आप लोग अगर चाहेंगे कि प्रीवियस वाला जितना भी करंट अफेयर्स का मतलब प्रश्न बना है इंपॉर्टेंट, इसी तरह से आपको रिवाइज कराया जाए तो भी आप लोग जरूर कमेंट कीजिएगा, मैं इस पर काम जरूर स्टार्ट करूँगा। ठीक है, चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।